नमस्कार, स्वागत है आपका। हरियाणा चुनाव के बाद राहुल गांधी के नाम का जो गुब्बारा था, क्या वो सचमुच फूट गया है? जो कोशिश की जा रही थी, जो छवि बनाने की कोशिश हो रही थी कि राहुल गांधी एक बड़ा और मुख्य चेहरा हो सकते हैं। लोकसभा चुनावों में अति आत्मविश्वास के साथ कांग्रेस उतरी और उन्होंने ये साबित करने की कोशिश की कि हम भैया बहुत ही धुरंधर हैं। राहुल गांधी को पोर्ट्रे किया गया, लेकिन हरियाणा के चुनाव जो नतीजे आए हैं आपके सामने वो साफ है। लेकिन एक तरफ जहाँ बीजेपी मजे ले रही है, जहाँ बीजेपी राहुल गांधी के आवास पर जलेबियाँ भिजवा रही है, तंज और व्यंग का असर भी दिख रहा है, लेकिन दूसरी तरफ उनके अपने ही लोग उन पर सुई लेकर उसी गुब्बारे में लगाने में लगे हुए हैं जो गुब्बारा कांग्रेस बनाकर बैठी थी राहुल गांधी के नाम पर। आज इसी पे चर्चा करेंगे। हमारे साथ हमारे वरिष्ठ पत्रकार और हमारे प्रधान संपादक सुनील राउत जी हैं, उनका बहुत बहुत स्वागत है। एक सवाल से हम शुरू करते हैं, क्या इंडी गठबंधन जो बड़े आत्मविश्वास के साथ उतरी थी वो टूट गई है? आखिर जो कांग्रेस का हरियाणा में जो चुनावी नतीजे आए हैं उससे उनको समझौता करना पड़ेगा। आने वाले समय में कांग्रेस के साथ क्या होगा? राहुल गांधी के बारे में आप बताएँ, उनके नाम की जो पॉपुलैरिटी थी क्या तबाह हो गई है?
नहीं, बिल्कुल रंजना, देखिए वाजिब सवाल है और जो आज के हालात है, जो आज के बयान हरियाणा चुनाव के बाद जिस तरह का परफॉर्मेंस कांग्रेस का हरियाणा में रहा है, क्योंकि देखिए परफॉर्मेंस आपने बहुत अच्छा किया, वोट शेयर आपको ज्यादा मिले, मायने नहीं रखता, जो जीता वही सिकंदर, और इस वक्त सिकंदर बीजेपी है और राहुल गांधी को एक लूजर के तौर पर देखा जा रहा है। और राहुल गांधी के मजे भारतीय जनता पार्टी तो ले ही रही है। भारतीय जनता पार्टी, जैसे आपने बताया, उनके आवास पर जलेबियां भिजवाई जा रही, क्योंकि जलेबी केक फैक्ट्री वाला बयान उनका बहुत वायरल हुआ था, तो जलेबियां भिजवा रही है, जलेबी बना रही है, जलेबी बता रही है।
जी बिल्कुल
लेकिन इस फहरिस्त में अब सिर्फ भारतीय जनता पार्टी या उनके नेताओं का नाम ही शुमार नहीं है। कांग्रेस के जो पुराने सहयोगी थे वो भी राहुल गांधी को कोस रहे हैं, आ, पनौती बता रहे हैं। आचार्य प्रमोद कृष्णन ने तो पनौती कहा है कि राहुल गांधी पनौती है, जहां जाते हैं वहां बर्बाद कर देते हैं। तो ये एक तरह का बयान उन्होंने दिया। लेकिन जो इंडी गठबंधन के सहयोगी है, जो राहुल गांधी को अपना नेता बताते थे लोकसभा चुनाव में, जो नेता प्रतिपक्ष हमारा नेता कहते थे, हाँ बिल्कुल, और उन्हें एक जननायक के तौर पर कि राहुल गांधी ने मोदी को बैकफुट पर ला दिया है, राहुल गांधी ने ये कर दिया है, वही कुछ नेता इंडी गठबंधन के ऐसे ऐसे बयान दे रहे हैं कि राहुल गांधी के नाम का जो गुब्बारा फुलाया है कांग्रेस पार्टी ने, उसमें सुई चुभोने का काम कर रहे हैं।
जी, बड़े बड़ी बैठकें होती थी। जी
सबसे पहला बयान मैं आपको जो महाराष्ट्र में जहाँ चुनाव होने हैं उसी राज्य से शिवसेना यूबीटी के नेता है संजय राउत, बड़ी प्रशंसा वो किया करते थे राहुल गांधी की।
जी,
आज का उनका बयान महत्वपूर्ण है। उनका बयान प्रेस कॉन्फ्रेंस पर, पर नजर डालेंगे तो लंबा विस्तारित बयान है, वो दर्शक को, को सुनना चाहिए वो बयान। संजय राउत ये कहते हैं कि कांग्रेस पार्टी चुनाव हारी है, और इंडी गठबंधन चुनाव जीता है। कांग्रेस पार्टी हरियाणा में अपने आत्मविश्वास से और जो इनको लगता है, उनके शब्द है, बोले कांग्रेस पार्टी ये जो वहाँ पर लगता था इनको हम लोगों को साथ में ले लेती, समाजवादी पार्टी को साथ ले लेती, आम आदमी पार्टी को साथ ले लेती, हमको साथ ले लेती तो चुनाव जीत जाती हरियाणा में। आज परिदृश्य कुछ और था, लेकिन आप लोगों को तो अहंकार हो गया था, आपको लगता था हम ही चुनाव जीत सकते हैं, तो इसलिए आपकी यह हालत है वहां पर। तो वो
लेकिन जम्मू कश्मीर की अगर आप अगर आप बात कर रहे हैं कि हरियाणा अगर हारी है तो दूसरी तरफ जम्मू कश्मीर पे गौर फरमाए तो ऐसा लग रहा था धारा 370 जब 2019 में हटाया गया तो एक तरफा जीत होगी बीजेपी की, लेकिन आज बीजेपी का आप चुनावी परिणाम देख रहे हैं जम्मू कश्मीर में, और कांग्रेस वहां पे सक्रिय है, वहां की जो उनकी सहयोगी पार्टियां हैं वो भी बढ़िया स्तर पे काम किया, उन्होंने अच्छे स्ट्राइक रेट पे काम किया है।
हम्म। हम्म। हम्म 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 हम्म
तो फिर आप ये कैसे कह सकते हैं कि भाई साहब ये कांग्रेस गुब्बारा फूट गया, राहुल गांधी का जादू नहीं चला?
गुब्बारा फूट गया राहुल का। जी बिल्कुल वाजिब वाजिब सवाल है रंजन आपका, मैं उस पर आऊंगा, लेकिन और भी कई सहयोगी इसको मैं कंप्लीट कर दूं जरा कि पहला संजय राउत का बयान है।
जी।
संजय राउत ने इस बात पर भी इशारा किया है, चलिए मैं पहले उसी का जवाब दे देता हूं। आपने कहा जम्मू कश्मीर में कांग्रेस मुख्य चेहरा नहीं थी रंजना, वहां पर मुख्य चेहरा एनसी थी, नेशनल कॉन्फ्रेंस, और उनको 42 सीटें मिली है।
जी। जी।
राहुल गांधी की जो पार्टी है कांग्रेस पार्टी, सिर्फ छह सीटें जीत पाई है और पूरे जम्मू रीजन में एनसी ने कम सीटों पर चुनाव लड़ा था, ज्यादा सारी की सारी सीटें लगभग लगभग कांग्रेस पार्टी को दी थी। उस जम्मू रीजन से एक सीट मात्र कांग्रेस जीत पाई है।
लेकिन सहयोगी पार्टियां हैं, उनके साथ ही चुनावी प्रचार करती रही है।
मैं मैं उसी पर आ रहा हूं कि एक सीट कांग्रेस जीत पाई है और ये संजय राउत का बयान है आज का। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में इसलिए कांग्रेस, मतलब इसलिए सरकार बनी है, कांग्रेस का जिक्र उन्होंने उन्होंने कहा इसलिए सरकार बनी है क्योंकि वहां एनसी के नेतृत्व में चुनाव लड़ाया जा रहा, लड़ रहा, लड़ा जा रहा था और हमारे इंडिया गठबंधन के नेतृत्व में चुनाव लड़ रहा था, कांग्रेस तो वहां सहयोगी थी हमारी।
जी।
ये संजय राउत का बयान है।
जी।
बोले कांग्रेस तो थी वहां साथ में, लेकिन चुनाव इंडिया गठबंधन ने लड़ा, तो इंडिया गठबंधन अगर चुनाव हरियाणा लड़ता तो जीत जाते। ये संजय राउत का बयान है। अब एक आ, संजय सिंह भी है जो संजय राउत के काफी मित्र हैं, वो भी राहुल गांधी की बड़ी प्रशंसा कभी किया करते थे।
जी जी।
आज उनका बयान है, उन्होंने यही कहा कि बोले ये तो हमको कुछ समझते ही नहीं है आम आदमी पार्टी को, देखिए उसी का हर्जाना इनको भुगतना पड़ रहा है। हरियाणा में अगर हम इनके साथ होते तो आज नतीजे कुछ और होते। ये संजय सिंह का बयान है।
जी।
सीधे तौर पर अब ये क्यों कह रहे हैं इन दो नेताओं का, उसका भी मैं आपको जवाब दूंगा। एक तीसरे आम आदमी पार्टी के बड़े नेता हैं जिन्होंने आम आदमी पार्टी और आ, कांग्रेस पार्टी के जो गठबंधन है उसको वहां पर बातचीत में बड़ी अहम भूमिका निभाई थी, राघव चड्ढा साहब।
राघव चड्ढा।
उन्होंने एक ट्वीट किया है, शायराना अंदाज में ट्वीट किया है, नाम किसी का उन्होंने लिखा नहीं, लेकिन शायरी उन्होंने एक की है और बहुत महत्वपूर्ण उन्होंने शायराना अंदाज में वो आ, जी।
जी। हम्म। क्योंकि ये वही पार्टी रही है आम आदमी पार्टी जो दामन थाम कर लोकसभा चुनाव में खूब प्रचार प्रसार कर रही थी राहुल गांधी के साथ, और ऐसा लगा कि अब बहुत बड़ा भयंकर एक चुनावी परिणाम आ जाएँगे। अब हरियाणा में वो साथ में भले नहीं थे, लेकिन लगा कि चलो ठीक है इनके पक्ष में आ जाएगा, लेकिन पक्ष में नहीं आया।
हाँ। हम्म हम्म
और आज राघव चड्ढा का आप जिक्र कर रहे हैं तो मैं वही बात कह रही हूँ कि राघव चड्ढा उनमें से थे जो लगातार राहुल गांधी के साथ चलते थे।
हाँ जी जी जी
संजय सिंह आगे आके कहते थे कि हमारा नेता राहुल गांधी काफी सक्रिय है।
जी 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 जी।
इसके अलावा मैं राघव चड्ढा की बात करती हूँ।
बिल्कुल, जो राघव चड्ढा का एक ट्वीट है कि हमारी आरज़ू की फिक्र करते तो कुछ और बात होती।
जी जी
बहुत अच्छा शेर उन्होंने कहा कि हमारी आरज़ू की फिक्र करते तो कुछ और बात होती, हमारी हसरत का ख्याल रखते तो एक अलग शाम होती, और आज वो भी पछता रहा होगा मेरा साथ छोड़कर।
हम्म
ये राहुल गांधी के और सीधा इशारा है कि आज वो भी पछता रहा होगा मेरा साथ छोड़कर, अगर साथ साथ चलते तो कुछ और बात होती।
जी
तो ये एक तरह से <coughs> माफ करिएगा, पूरी तरह तंज कसने की कोशिश है कि लो जी भुगत लो।
बिल्कुल।
अब हम तो कहते थे कि आ जाओ साथ में मिलकर चुनाव लड़ते थे, लड़ते, लेकिन आपको बहुत आत्मविश्वास था कि कांग्रेस पार्टी अकेले चुनाव जीत सकती है, तो उस आपके आत्मविश्वास में वो गुब्बारा लग गया।
अब मैं चाहूँगी आप उत्तर प्रदेश जी
अब तीसरा मैं आपको बताऊँ कि ये दो राज्य हो गए, तीसरा एक राज्य समाजवादी पार्टी भी इनकी सहयोगी है और वहाँ से भी खबर आ रही है, कल की यह खबर है, कल नतीजे आए नहीं और पहला असर उत्तर प्रदेश से देखने को मिला।
हम्म जी
उत्तर प्रदेश में 10 सीटों पर उपचुनाव होना है। कल तक ये चर्चाएँ थी कि 10 सीटों पर राहुल गांधी और अखिलेश यादव मिलकर, दो यूपी के लड़के जिन्होंने कमाल किया लोकसभा चुनाव में, वो मिलकर इस चुनाव में लड़ेंगे और 6 सीटों पर समाजवादी पार्टी अपने उम्मीदवार उतारेगी और 4 सीटों पर कांग्रेस को 4 सीटें दी जाएगी।
हम्म
ये कल तक की खबर थी, लेकिन कल जैसे ही नतीजे आए और नतीजों रुझान में जैसे ही कांग्रेस पिछड़ी, समाजवादी पार्टी ने बिना पूछे कांग्रेस से अपनी लिस्ट जारी कर दी।
जी यानी कुल मिलाकर एक तरफ से उत्तर प्रदेश, दूसरी तरफ महाराष्ट्र और दिल्ली।
हाँ हाँ, मैं इसको पूरा कर लूँ रंजना।
जी
6 सीटों पर उत्तर प्रदेश में उम्मीदवार बिना पूछे कांग्रेस से समाजवादी पार्टी ने जारी कर दी। इसका मतलब वहाँ गठबंधन है नहीं, आपकी बिना सहमति के 6 सीटों पर उम्मीदवार।
बिल्कुल।
उसके बाद अजय राय का बयान भी आता है कि नहीं, पांच-पांच सीटों पर हमारी सहमति बनी है और हम तो पांच-पांच पर लड़ने वाले थे, तो बोला कि वो तो 6 जारी हो गए।
जी
बोले कोई नहीं, अभी हमारी बातचीत चल रही है, एक सीट एक नाम वापस ले लेंगे। लेकिन वो अजय राय का बयान था।
जी
समाजवादी पार्टी के हमारे जो सूत्र हैं वो हमें ये बता रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि एक सीट मिलेगी कांग्रेस को, फूलपुर, और फूलपुर पे आपको लड़ना है तो लड़ो जी, नहीं तो नमस्ते जयराम जी की।
हम्म
ये स्ट्रेटेजी अब अखिलेश यादव ने बना ली कि आपका यार आप क्या है। तो जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल कहा है कि परजीवी पार्टी है ये, अगर आप किसी के पीछे लग के जाते हैं तो जीत जाते हैं, अगर आप अकेले लड़ेंगे तो हार जाएंगे, और ये साबित भी हो गया कल हरियाणा में।
हम्म
तो अब विपक्षी दल भी यही कह रहे हैं कि यार आप तो परजीवी हो, हमारे भरोसे हो, तो हमारे भरोसे हो तो हमारे हिसाब से चलो, तो एक सीट आपको देंगे। तो अब ये हालत है रंजना कि कांग्रेस पार्टी को धमकाने में लग गया, इंडी गठबंधन के लिए डराने में लग गए और कह रहे हैं, संजय सिंह, संजय राउत ने साफ तौर पर कहा कि बोले कि इंडी गठबंधन यहां मिलकर चुनाव लड़ना होगा महाराष्ट्र में और हम सबकी बातें सुननी होगी, क्योंकि कांग्रेस पार्टी वहां दबाव बनाने की कोशिश कर रही थी कि मुख्यमंत्री के चेहरे का ऐलान नहीं कर किया जा रहा था, ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ने की उनकी हसरत थी, वहां पे जो लोकल नेतृत्व है वहां का, उनका बयान इस तरह से आ रहा है, उद्धव ठाकरे को दरकिनार किया जा रहा है, बार बार उद्धव ठाकरे अपने नाम का अनाउंस करने की बात कर रहे हैं।
जी। जी।
तो अब संजय राउत फ्रंट फुट पर आ गए, अब उन नेताओं को बैक फुट पर जाना पड़ेगा।
जी।
ये एक नतीजे का असर हुआ है रंजना।
अच्छा, मेरा ये भी सवाल है कि एक तरफ उत्तर प्रदेश, दिल्ली में, महाराष्ट्र, इनफैक्ट महाराष्ट्र की मैं बात करूं तो आने वाले चुनाव, विधानसभा चुनाव है, दिल्ली में विधानसभा चुनाव है और उपचुनाव वहां है उत्तर प्रदेश में, तो मतलब चारों तरफ से इनके ऊपर अपने ही लोग हमला बोल रहे हैं।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन एक सवाल उठता है यहाँ पे कि इसका फायदा बीजेपी कैसे उठाएगी?
हम्म। नहीं, बीजेपी कैसे फायदा उठाएगी ये तो हम अ, अ, अलग है, बीजेपी तो जाहिर तौर पर फायदा उठाएगी, लेकिन सवाल ये है कि ये जो चुनाव होने वाले हैं, इसका क्या ये इसका असर इन चुनाव पर होगा?
जी, ये सवाल है, लेकिन इससे पहले मैं ये जानना चाहूंगी कि बीजेपी महाराष्ट्र में कैसे खेल करेगी, दिल्ली में कैसे खेल करेगी?
हाँ, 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 हाँ। नहीं, ये देखिए, ये चूंकि अंतरकलह जब होता है, इंडी गठबंधन के बीच में अंतरकलह रहेगा तो जाहिर तौर से है कि भारतीय जनता पार्टी को फायदा मिलेगा। भारतीय जनता पार्टी हरियाणा में अगर चुनाव जीती तो उसमें जो हमने कल कुछ फैक्टर्स बताए थे उसमें एक फैक्टर ये भी था कि जो पार्टी के अंदर अंतरकलह था, कुमारी शैलजा, रणदीप सुरजेवाला, हुड्डा, जो अलग-अलग गुट वहां चुनाव लड़ रहे थे, एक होकर पार्टी चुनाव नहीं लड़ पाई, उसका असर तो भारतीय जनता पार्टी को फायदा तो मिला ही, तो भारतीय जनता पार्टी को निश्चित तौर पर इसका लाभ मिलेगा और वो तो स्ट्रेटेजी रहेगी।
जी। हम्म। हम्म।
इसीलिए कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित किया उसमें इस बात को उन्होंने कहा, वो इसी बात की ओर इशारा करने का था कि भाई ये परजीवी पार्टी है।
हम्म।
और उन्होंने एक बात और कही कि जिस गठबंधन के साथ ये जाते हैं ये उसको खत्म कर देते हैं, ये वो अपने सहयोगियों को खा जाते हैं।
हम्म।
तो एक तरह से ये भी इशारा था कि इनको साथ मत लो। तो ये तो स्ट्रेटेजी बीजेपी की रहेगी।
जी। जी, आखिरी सवाल मेरा वही जो अभी बात हो रही थी कि हरियाणा चुनाव के बाद कांग्रेस को क्या खामियाजा भुगतना पड़ेगा, इसके अलावा इसके असर आने वाले विधानसभा चुनाव में क्या, क्या होंगे?
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
झारखंड, महाराष्ट्र, दिल्ली, फिर बिहार भी है, क्या क्या असर होगा?
बिल्कुल बिल्कुल यही मैं कह रहा हूं आपको कि अभी तो तुरंत आप देखिए एक दो दिन में ऐलान हो जाएगा, चुनाव आयोग भी सक्रिय है इस मामले में, क्योंकि इन्हीं के साथ उन राज्यों के चुनाव होने थे, लेकिन चूंकि गणेश पूजा थी तो इसलिए टाल दिए गए थे।
जी।
तो महाराष्ट्र के चुनाव का एक दो दिन में ही ऐलान होने वाला है। तो सबसे महत्वपूर्ण चुनाव महाराष्ट्र है, झारखंड है। झारखंड में भी जेएमएम के साथ कांग्रेस का गठबंधन है और वहां सरकार में है कांग्रेस।
जी। हम्म।
तो अब जेएमएम के साथ जो इनकी बातचीत चल रही होगी तो जाहिर तौर पर इस हार के बाद अब जेएमएम वहां प्रमुख दल के तौर पर आएगा और अपनी शर्तों पर कांग्रेस पार्टी को सीटें देंगे।
जी।
और कांग्रेस पार्टी को बातें माननी पड़ेगी, क्योंकि एक एग्जाम्पल है कि भैया आप तो हार गए, जहां अकेले गए आप हार गए, तो आप हमारे साथ आइए और हम जो कहते हैं उतनी सीटें इनको लेनी पड़ेगी।
हम्म। हम्म।
तो एक समझौते वाले मोड में कांग्रेस को आना पड़ेगा, महाराष्ट्र में समझौते वाले मोड में कांग्रेस को आना पड़ेगा। अब तक कांग्रेस वहां फ्रंट फुट पर थी और अगर फ्रंट फुट पर वहां आती है तो सहयोगी दल जो है वो उनसे छिटक जाएंगे और इंडिया गठबंधन वहां बचेगा नहीं।
जी।
और कांग्रेस अगर अकेले चुनाव लड़ने की रणनीति वहां अगर बनाती है तो हरियाणा में जैसा हश्र हुआ वैसा ही हश्र वहां होगा, क्योंकि अगर कांग्रेस अकेले चुनाव लड़ेगी तो सहयोगी दल अलग चुनाव लड़ेंगे, वोट कटेगा और वोट कटने का फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा।
जी।
आ, दिल्ली में चुनाव है, आ, ये दो राज्यों के चुनाव खत्म जैसे ही होंगे तो फिर जनवरी फरवरी में दिल्ली में चुनाव होंगे, चौदह फरवरी से पहले नई सरकार बन जाएगी दिल्ली में।
जी। हम्म हम्म। जी।
तो दिल्ली में संजय जैसे सिंह है, राघव चड्ढा है, उनके जो तंज है वो यही है कि आप हमारे साथ आइए दिल्ली में, लेकिन हमारी शर्तों पर आइए। INDI गठबंधन के तले चुनाव लड़ा जाएगा, कांग्रेस पार्टी के बैनर पे चुनाव नहीं लड़ा जाएगा।
जी जी।
तो ये असर आने वाले चुनाव में हमें देखने को मिलेगा रंजना।
हम्म।
और कांग्रेस को बैकफुट पर रहकर बैटिंग करनी पड़ेगी। फ्रंट फुट पर जो कांग्रेस आ गई थी लोकसभा चुनाव के बाद, जो एक बड़ा गुब्बारा फुलाया गया था, उसमें अब हरियाणा चुनाव के बाद एक हवा थोड़ी सी जो है वो गुब्बारा ढीला पड़ गया है और अब जो सहयोगी दल है, इंडी गठबंधन है, इंडी गठबंधन में भी इसका असर हमें देखने को मिल रहा है।
हम्म। हम्म। अच्छा, क्या ये मान ले कि जो राहुल गांधी जो मुख्य चेहरे के रूप में सामने आ रहे थे और जो छवि बनाने की कोशिश की जा रही थी वो तबाह हो गई है, अब वो अब वो पीछे हटेंगे, ऐसा कुछ आपको लग रहा है?
हाँ, नहीं, पीछे हटेंगे नहीं। कांग्रेस पार्टी की तो रणनीति रहेगी कि राहुल गांधी की उस छवि को बरकरार रखा जाए और एग्रेसिव मूड में राहुल गांधी को वो प्रमोट करे, क्योंकि अल्टीमेटली गोल है कि वो उनको भावी प्रधानमंत्री वो का उम्मीदवार उनको बताया जाता है।
हम्म।
तो उस कांग्रेस अपनी ओर से करेगी, लेकिन नुकसान जो एक चुनाव के नतीजे का नुकसान क्या होगा वो हमने दर्शकों को बताने की कोशिश की है कि अब पीछे रहना पड़ेगा, आप आगे रह के, आप गठबंधन के साथ ही रह के आपको चलना पड़ेगा।
जी। जी।
आप अपनी मनमानी नहीं कर सकते। जिस तरह से आपने हरियाणा में अपनी मनमानी की, एक तरह से आरोप यही लग रहा है कि आपने हरियाणा में मनमानी की।
जी।
अगर आप सहयोगी दलों की बात मान लेते, सहयोगी दलों के साथ चलते, तो आज नतीजे कुछ और होते हरियाणा के।
मतलब सवाल है कि क्या हरियाणा और जम्मू कश्मीर के चुनाव के बाद कांग्रेस यानी इसके बाद जो इंडी गठबंधन है वो बर्बाद हो जाएगी, क्या अलग थलग पड़ जाएंगे और आखिर आने वाले समय में कांग्रेस को और क्या खामियाजा भुगतना पड़ता है, ये भी देखना काफी दिलचस्प होगा। फिलहाल के लिए इतना ही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे दर्शकों का भी शुक्रिया। धन्यवाद।
VK NEWS राष्ट्र के नाम।